Hello guys, welcome back again to my YouTube channel, जहां मैं आप लोगों की हेल्प करती हूँ कि कैसे गवर्नमेंट जॉब के एग्जाम को क्रैक करना है। साथ ही आपको बताती हूँ लेटेस्ट गवर्नमेंट जॉब अपडेट्स। तो आज की जो मेरी वीडियो है वो रहने वाली है जूनियर क्लर्क रिक्रूटमेंट जो अभी हुआ था उसकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ और एग्जाम रिजल्ट कब तक आएगा। ठीक है, तो इस पूरी वीडियो में आपको मैं इन्हीं चीज़ों के बारे में बताने वाली हूँ। तो जो जूनियर क्लर्क का जो रिजल्ट है उसको आने में थोड़ा टाइम लग सकता है, क्योंकि अभी एग्जाम्स बहुत सारे चल रहे हैं एज you all know, और जो इनकी ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी काफ़ी अपडेट्स आ रहे हैं। तो मैं आपको सबसे पहले बताने वाली हूँ कि जूनियर क्लर्क के एग्ज़ाम के लिए कितनी टोटल नंबर फॉर्म्स भरे गए थे, किस कैटेगरी में और वैकेंसीज कितनी थी। तो जो you are category है, यानी कि जो जनरल कैटेगरी है, उसमें टोटल नंबर ऑफ फॉर्म्स थे एक लाख चालीस हज़ार तीन सौ पैंसठ, ठीक है, और इसकी एक सौ चार वैकेंसी थी जिन्होंने you are के लिए भरा है। ओबीसी में है आपके छियालीस हज़ार नौ सौ अट्ठावन और इसकी वैकेंसी है पैंसठ, ठीक है। ऐसी एस सी के लिए ये है और एस टी के लिए इतने फॉर्म्स भरे गए थे, इनकी वैकेंसी इतनी है थर्टी एट और नाइनटीन। और ई डब्ल्यू एस का मुझे पता नहीं है क्योंकि थोड़ा इसका इकोनॉमिक वीक सेक्शन के जो स्टूडेंट होते हैं इनकी अलग वैकेंसी थी। तो कुल मिला के यही सब इसमें है। अब हम बात करेंगे कि एक्सपेक्टेड कट ऑफ क्या हो सकती है, क्योंकि हम अटेंडेंस की बात नहीं करेंगे कि एग्ज़ाम में कितनों की कितनी अटेंडेंस थी, या फिर क्योंकि किसी सेंटर पे हंड्रेड परसेंट अटेंडेंस रही है और किसी पे सिर्फ थर्टी परसेंट अटेंडेंस रही है, तो हम इस पर इसके बारे में कुछ बोल नहीं सकते हैं कि अटेंडेंस ज़्यादा है या कम है, तो उसके अकॉर्डिंग क्या हो सकता है, क्या कट ऑफ गिरेगी या क्या कट ऑफ हाई होगी, तो इसके बारे में अभी नहीं कह सकते। तो सेकंड चीज़ ये है कि जो ओबीसी कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं और जो दिल्ली के बाहर के हैं उनको भी अनरिजर्व में ही काउंट करते हैं, क्योंकि उनके पास दिल्ली का डोमिसाइल नहीं होता, तो इसलिए वो नहीं आ सकता। हाँ, एज रिलैक्सेशन उनको मिल सकती है, बट उनको हम जो है यूआर में ही करेंगे कंसिडर, ठीक है। ऐसी यूआर की जो कट ऑफ है वो थोड़ी हाई जा सकती है। उसका रीज़न ये है कि जो एस सी एस टी ये जो स्टूडेंट्स होते हैं जो इस कैटेगरी के होते हैं, अगर उनके नंबर जनरल कैटेगरी के अकॉर्डिंग है तो वो जनरल कैटेगरी में आ, आ जाएंगे और उनके नंबर की वजह से उनको वहाँ की सीट मिलेगी। लेकिन जो एस सी एस टी की जो सीट्स खाली हैं तो वो सिर्फ एस सी एस टी ही अपने अकॉर्डिंग इसमें फिल करते हैं और उन्हीं को जॉब मिलेगी, यानी कि इस कैटेगरी में जनरल कैटेगरी वाला ओबीसी नहीं भर सकता। तो देखिए जो, और ये जो कट ऑफ है ये टाइपिंग की कट ऑफ बता रही हूँ मैं, ये ओवरऑल एंड की कट ऑफ नहीं है। टाइपिंग टेस्ट के लिए जो बच्चे कंसिडर हो जाएंगे उनकी क्या एक्सपेक्टेड कट ऑफ हो सकती है, जैसे अनरिजर्व की एक सौ पैंतीस से एक सौ पैंतालीस, ओबीसी की एक सौ पंद्रह से एक सौ तीस, एससी की एक सौ बाईस से एक सौ पैंतीस और एसटी की सौ से एक सौ पंद्रह। तो अभी जो मेरे स्टूडेंट्स ने मेरे साथ शेयर करा है अपना रिव्यू, तो उसके अकॉर्डिंग तो कट ऑफ मैंने यही इसमें निकाली है। अभी आप देखते हैं कि कितनी जाती है। बाकी जो भी टी ट्रिपल एस बी की अपडेट्स आएंगे मैं आपको बताती रहूँगी। उससे आपको ये फ़ायदा होगा कि आपको पहले ही पता रहेगा कि अब हम जो है क्या करें आगे। आप बस अब टाइपिंग के लिए तैयार करिए जिनका एग्ज़ाम अच्छा हुआ है, और टाइपिंग के लिए भी मैं क्लासेस लगाऊँ। किसी कुछ प्रॉब्लम है तो मुझे कमेंट्स के थ्रू बताइए। और अगर आप लगता है कि आपके अकॉर्डिंग ये वाली कट ऑफ जो है सही नहीं है तो प्लीज़ मुझे कमेंट्स के थ्रू बताइए, ठीक है। So this is all about today. So thank you so much. I am going to sign off right.